Hello everyone, Sarvagya Academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की क्लास में हम वोकैब की क्लास में SSC CGL tier one सोलह मई 2010 के शिफ्ट सेकंड के वोकैब के क्वेश्चंस देखेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखेंगे। तो चलते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन हमारा है, in the following questions choose the words opposite in the meaning to the given word. यानी कि हम पहले एंटोनिम्स देखेंगे। एंटोनिम्स, पांच एंटोनिम्स जो कि जिसे स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा एंटोनिम्स दिया हुआ है jettison. Jettison means to throw things, fuels etcetera from a moving plane और शिप टू मेक लाइटर। यानी कि कोई भी सामान जैसे कि, अ, अ, फ्यूल हो गए और भी जो भी चीज़ हो गया, जैसे शिप पे हम जा रहे हैं और वो शिप डूबने वाली हो तो उसे हल्का करने के लिए हम उस पर से सामान फेंकते हैं। तो मतलब कि अलगाव, जेटिसन मतलब कि किसी चीज़ का किसी चीज़ से अलगाव होना, यह बताता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट एक्सेप्ट। एक्सेप्ट मतलब होता है स्वीकार करना, किसी चीज़ को स्वीकार करना मतलब कि अपने पास लेना। और बाकी सारे ऑप्शन से मीनिंग हम देखते हैं। रिवार्ड, रिवार्ड मतलब कि इनाम। प्रिजर्व, प्रिजर्व मतलब कि सुरक्षित रखना, सेफ रखना। और कंसेंट, कंसेंट मतलब कि एग्रीमेंट, परमिशन, सहमति, अनुमति। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अमेलियोरेट, अमेलियोरेट मीन्स टू मॉडिफाई और करेक्शन या बेटरमेंट, जैसे कि उन्नति, सुधार। और इसका राइट आंसर होगा option fourth worsen. Worsen means किसी चीज़ को बिगाड़ना, खराब करना, बहुत बुरा करना। और अमेलियोरेट मीन्स होता है, अमेलियोरेट मीन्स होता है सुधारना, मॉडिफाई करना। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ वर्सन। बाकी सारे ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन फर्स्ट इम्प्रूव, इम्प्रूव मतलब भी होता है सुधारना, जो कि अमेलियोरेट का सिनोनिम्स होगा। डिपेंड, डिपेंड मतलब कि निर्भर होना, किसी के अधीन होना। सॉफ्टन, सॉफ्टन मतलब कि कोमल होना, विनम्र होना, मॉडरेट होना, उसे हम सॉफ्टन कहते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ग्रोटेस्क, ग्रोटेस्क मीन्स अनोखा, भद्दा या भ्रष्ट, जो भी कहते हैं बिजारे, जो भी कह लें। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट नेचुरल, प्राकृतिक, रियल, जेन्युइन, ऑर्डिनरी, साधारण, वास्तविक हम इसे कह सकते हैं। और बाकी सारे ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन सेकंड ऑड, ऑड मतलब विचित्र, अनोखा इसमें भी होगा, वियर्ड, बिजारे। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं विम्सिकल, विम्सिकल मतलब सनकी, इसेंट्रिक, कैप्रिसियस। और साइनफुल, साइनफुल मतलब पापी, सिनफुल मतलब पापी, इमोरल, एविल, रॉग। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। डेवियस, डेवियस मीन्स टेढ़ा मेढ़ा, कुटिल, जटिल, कर्व्ड, चालाक, बेंड, क्रुक, कुछ भी कह सकते हैं हम। तो डेवियस मतलब चालाक, चालाक का एंटोनिम्स होगा सीधा साधा, option first straight. Straight means सीधा साधा, सिंसियर कह सकते हैं। और बाकी ऑप्शन देखते हैं, ऑब्वियस, ऑब्वियस मतलब स्पष्ट या प्रत्यक्ष, और सिंपल, सिंपल मतलब सरल, आसान, इजी, सॉफ्टर, फैसाइल। अब बढ़ते हैं और सुपरफिशियल, सुपरफिशियल मीन्स छिछला, सैलो, फ्लीट, फ्लिमसी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इवेनेसेंट, इवेनेसेंट मीन्स क्षणभंगुर, अस्थाई, टेम्पररी, कोई भी चीज़ जो ट्रांजिटरी हो, टेम्पररी हो, डेसिडियस हो, उसे हम इवेनेसेंट कहते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड परमानेंट। परमानेंट मतलब होता है स्थायी, जो कि लॉन्ग लास्टिंग होता है, उसे स्टैटिक जो होता है, स्टेबल होते हैं, उन्हें हम परमानेंट कहते हैं। और बाकी बचे हुए ऑप्शन के देखते हैं। ऑप्शन फर्स्ट एमिनेंट, इमिनेंट मतलब होता है कि निकट, पास, एडजेसेंट या फिर अप्रॉक्सीमेट कह सकते हैं। Pervasive, pervasive means comprehensive spreading मतलब कि फैलने वाला। और इमानेंट मतलब कि कॉन्टिन्यूअस, कॉन्टिन्यूअस मतलब कि निरंतर, लगातार। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब हम देखेंगे, अभी तक हमने एंटोनिम्स, पांच एंटोनिम्स देखा, अब हम सिनोनिम्स की तरफ बढ़ते हैं। आ, हमारा छठा क्वेश्चन है डिबेकल। डिबेकल मीन्स होता है शिकस्त देना, डिमोलिशन करना, इरेडिकेशन करना, मतलब कि किसी चीज़ को ध्वस्त करना, तबाह करना, उसे इरेडिकेट कहते हैं। तो इसका सिनोनिम्स होगा the right answer is option second downfall. Downfall मतलब कि डिस्ट्रक्ट करना, रिवेज करना, एकदम ख़त्म कर देना, उसे डाउनफॉल। बेस्ट सिनोनिम्स डाउनफॉल होगा। डेक्लाइन, डेक्लाइन मतलब होता है कि नीचे जाना। डेट्रियोरेशन मतलब कि घटना, डाउनग्रेड करना, कम होना। जब किसी चीज़ की वैल्यू पहले ज़्यादा थी, अब घट रही है, कम हो रही है, उसे डिक्लाइन कहते हैं। और discomfiture, discomfiture means failure, reduction. और degeneration, degeneration means devolution, deterioration, सब कुछ कह सकते हैं हम। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ऑस्ट्रेसाइज, ऑस्ट्रेसाइज मीन्स एक्सक्लूड, यानी कि बहिष्कार करना, किसी चीज़ को बहिष्कार करना। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट बैनिश मीन्स भी होता है बहिष्कार करना, एक्साइल, एक्सपेट्रिएट, डिपोर्ट, कुछ भी कर लीजिए। और बचे हुए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन सेकंड बिलिटिल, बिलिटिल मतलब कमतर आंकना, कम होना या कमतर आंकना किसी चीज़ को, डिक्रीज। और ऑप्शन थर्ड बिगाइल, बिगाइल में मतलब कि मोहित करना, बिवीच, डिसीव, धोखा देना, चीट, कुछ भी। और बिसीज, बिसीज मतलब घेर लेना, किसी चीज़ की घेराबंदी कर लेना, उसे कहते हैं बिसीज। बॉन्ड या ब्लॉकेड, जो भी कह सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रोफाइलैक्टिक, प्रोफाइलैक्टिक मीन्स रोग निरोधी, रोग निरोधी मतलब कि प्रिवेंटिव, प्रोटेक्टिव, को हम प्रोफिलैक्टिक कहते हैं। और इसका सिनोनिम्स होगा ऑप्शन थर्ड प्रिवेंटिव। प्रिवेंटिव मतलब कि किसी चीज़ का रोग निरोध करना, मतलब किसी चीज़ का बचाव करना, प्रिवेंटिव मतलब कि। और बाकी सारे options, option first antagonistic, antagonistic मतलब विरोधी, opponent, hostile, resistive. Option second toxic, toxic मतलब कि पॉइजनस, वेनमस, जहर। ऑप्शन फोर्थ परगेटिव, परगेटिव मतलब कि पेट साफ करने वाली दवा, मतलब लग्जेटिव। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कॉडल, कॉडल मतलब कि लाड़ प्यार करना, पुचकारना, मनाना, पैम्पर, फीदर, एक्सेप्ट, चेरिश, इसको कहते हैं कॉडल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड सेटिस्फाई। सेटिस्फाई मतलब संतुष्ट करना, किसी को पैम्पर करना, ह्यूमर करना, इंडल्ज करना। और बचे हुए ऑप्शन को देखते हैं। हडल, हडल मतलब होता है भीड़ भाड़, भीड़ भाड़ मतलब फ्लॉक, हसल, स्क्रम, इसके और सिनोनिम्स होंगे। ऑप्शन थर्ड प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट मतलब कि सुरक्षा करना, किसी चीज़ की सुरक्षा करना, डिफेंड करना या सिक्योर करना, बचाना, सेव करना। ऑप्शन फोर्थ चीट, चीट मतलब कि धोखा देना, डिसीट, फ्रॉड, डिसेप्शन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फ्लिमसी, फ्लिमसी मतलब कमज़ोर, कमज़ोर, वीक, स्लैक, फैकलेस। और इसका सिनोनिम्स होगा ऑप्शन थर्ड वीक, वीक मतलब कमज़ोर होता है। और बचे हुए ऑप्शन फनी, फनी मतलब मजाकिया, इरेशनल, इरेशनल मतलब मूर्ख, मूर्ख, फुलिश। और पार्टीशन, पार्टीशन में पक्षपात करना, पक्षपातपूर्ण, प्रीजुडिस्ड या पार्शियल। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब हमारे पांच एंटोनिम्स और पांच सिनोनिम्स हो गए। अब हम पांच वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन देखेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, one who hides away on a ship to obtain a free passage. इसका राइट आंसर होगा option third stow away. Stow away इसका अर्थ है कि कहीं भी किसी शिप पे चोरी से बैठ जाना, जिसका मतलब जिसका बिना फेयर दिए हुए, बिना फेयर दिए हुए शिप में बैठ गए चोरी से और वहाँ से एक स्थान से कहीं और चले गए, किसी दूसरे देश या किसी दूसरे शहर चले गए बिना पैसा दिए हुए, उसे हम कहते हैं स्टो अवे। और बचे हुए ऑप्शन कंपोजिटर, कंपोजिटर मीन्स संगीतकार, स्टोकर, स्टोकर मीन्स फायरमैन, और शिप राइट, शिप राइट मतलब जहाज़ बनाने वाला, जो जहाज़ बनाने वाला होता है उसे हम शिप राइट कहते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Clues available at a scene, the right answer is circumstantial. किसी भी घटना स्थल पे जो भी क्लूज मिलते हैं उसे हम सर्कमस्टेंशियल कहते हैं।
तो बढ़ते हैं दू, दूसरा ऑप्शन देखते हैं डिराइवेटिव। डिराइवेटिव मीन्स कि किसी चीज़ से उत्पन्न होने वाला, मतलब कि मूल धातु, उसे हम डिराइवेटिव्स कहते हैं। और ऑप्शन थर्ड इन्फेरेंशियल, इन्फेरेंशियल मतलब कि अनुमानिक, जिसे हम अनुमान लगा लेते हैं, एजम्पशन, उसे इन्फेरेंशियल कहते हैं। और सजेस्टिव, सजेस्टिव मीनिंग की डेनोटेटिव या इंडिकेटिव, इंडिकेटिव इसका मीन्स होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। An unexpected piece of good fortune, the right answer is option first windfall. मतलब कि किसी भी चीज़ का अनएक्सपेक्टेड, मतलब कि आपको अनुमान ना हो, जो आपके पास धन की वर्षा हो जाए, अप्रत्याशित लाभ हो जाए, कोई काम आप कर रहे हैं तो आपको अचानक से कुछ बड़ा मिल जाए, बड़ा धन मिल जाए, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो जाए, उसे हम कहते हैं विंडफॉल। उसे ही कहा जाता है an unexpected piece of good fortune. अचानक मिला धन, जैकपॉट लग जाना, बोनांजा लग जाना, या कोई आपका कुछ भी प्रॉफिट हो जाना, उसे हम कहेंगे विंडफॉल। बाकी सारे ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन सेकंड फिलेंथ्रोपी, फिलेंथ्रोपी मतलब कि परोपकारी, बेनेवोलेंट, चैरिटेबलनेस, और बेनेवोलेंस में भी परोपकारी होता है। और टर्न स्टाइल, टर्न स्टाइल मतलब घूमने वाला दरवाज़ा, जैसा कि कहीं आप पार्क वार्क में जाते हैं तो वो दरवाज़ा घूमने वाला लगा होता है, या फिर किसी रेस्टोरेंट में गए वहाँ लगा होता है, उसे हम टर्न स्टाइल कहते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। An emol emolument over and above fixed income और salary, the right answer is option first honorarium. Honorarium मतलब कि सैलरी, वेज, पारिश्रमिक, किसी चीज़ का फिक्स्ड सैलरी इनकम जो है किसी का रखा हुआ उसे होनरेरियम कहते हैं। और ऑप्शन सेकंड देखते हैं साइनाक्योर। साइनाक्योर मतलब कि चैन की नौकरी, मतलब कि सॉफ्ट ऑप्शन, मतलब कि समझ सकते हैं कि साइनाक्योर मतलब कि आपको पैसे मिल रहे हैं नौकरी के, लेकिन आपको काम कुछ नहीं करना, जाके बैठना है, आराम करना है, उसे हम साइनाक्योर कहते हैं। और परक्यूसाइड, परक्यूसाइड मतलब कंसेशन, फैसिलिटी। और प्रेरोगेटिव, प्रेरोगेटिव मतलब विशेषाधिकार, कि किसी को विशेषाधिकार है कि जैसे प्रधानमंत्री को कुछ विशेषाधिकार होता है, राष्ट्रपति को कुछ विशेषाधिकार है, कि राष्ट्रपति को विशेषाधिकार है कि वो किसी के मृत्यु दंड को माफ़ कर सकते हैं, तो उनका प्रेरोगेटिव है। ठीक, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The animals of particular region, किसी पार्टिकुलर एरिया के एरिया के एनिमल्स को क्या कहते हैं? The right answer is option fourth fauna. Animals को फौना कहते हैं। और अगर पूछता पार्टिकुलर, पार्टिकुलर रीजन के किसी प्लांट्स को पूछता तो उसे फ्लोरा कहते हैं, जो कि ऑप्शन फर्स्ट में दिया हुआ है। और म्यूजियम, म्यूजियम मतलब कि संग्रहालय, a place where आ, क्या नाम है कि पुराने कल्चर हिस्टोरिकल चीज़ें रखी जाती हैं, जिसे डिस्प्ले करने के लिए रखी गई हैं कि आप आइए और उसे देख के जाइए कि हाँ हमारे देश में चाहे हमारे पुराने ज़माने में इतिहास में ऐसी ऐसी चीज़ें थीं, उन्हें आप म्यूज़ियम में देख सकते हैं। ज़ू ज़ू में रखा जाता है जानवरों को, लोगों को देखने के लिए सुरक्षित रखा जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें आप करेक्ट स्पेल देखेंगे कि कौन सा स्पेलिंग सही लिखा हुआ है और किसकी स्पेल मिस्ट मिस्टेक है। तो हमारा दिया हुआ है ऑप्शन, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, पैराफर्नालिया, पार्सिमोनियस, पेकाडिलो और पेडियाट्रिक्स। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड, पार्सिमोनियस। पार्सिमोनियस की स्पेलिंग सही दी हुई है। पार्सिमोनियस में होता है किफ़ायती, इकोनॉमिकल, थ्रिफ्टी, मैनेजिंग, जो कि कम खर्च करने वाला होता है उसे पार्सिमोनियस कहते हैं। और हम देख लेते हैं कि बाकी बचे हुए ऑप्शन में क्या क्या मिस्टेक है। पहला ऑप्शन पैराफर्नालिया, पैराफर्नालिया में मिस्टेक है। P A R A P H E, यहाँ ए दिया हुआ है लेकिन होगा क्या, E. P A R A P H E R N E L I A. Paraphernalia means a group of apparatus equipment की सात सामान, सात सामान का, हाँ रे, सात सुंदरता करने का कोई सामान, उसे हम कहते हैं पैराफर्नालिया। ऑप्शन थर्ड देखते हैं पेकाडिलो। पेकाडिलो मीन्स अवगुण, इसमें दोष होना, डिफेक्ट होना, उसे डिमेरिट होना, उसे हम पेकाडिलो कहते हैं। और पेकाडिलो की स्पेलिंग मिस्टेक है, इसमें होगा double O, P E double C double O sorry double L, P E double C A D I double L O, peccadillo means demerit या डिफेक्ट। ऑप्शन फोर देखते हैं पेडियाट्रिक्स। पेडियाट्रिक्स मतलब कि बाल चिकित्सा, बच्चों के जो चिकित्सक होते हैं उन्हें पेडियाट्रिक्स कहते हैं। यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक है, पी ई ए के जगह पी ए ई होगा, P A E D I A T R I C, paediatric. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ऑप्शन सेवन, क्वेश्चन सेवनटीन दिया है मिजरेबल, मैनेजिएबल, मैनेजिएबल, मैनेवरेबल। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड मैनेजिएबल, जिसकी स्पेलिंग करेक्ट दिया हुआ है। मैनेजिएबल मतलब कि संचालन करने योग्य, कि जिसे कि आप संचालन कर सकते हैं, not to मतलब कि जो डिफिकल्ट ना हो, ईजी हो, उसे हम मैनेजेबल कहते हैं। इसकी स्पेलिंग सही दी हुई है। अब देखते हैं बाकी सारे में कहाँ स्पेलिंग गलत है। ऑप्शन फर्स्ट मिजरेबल, मिजरेबल मतलब कि जिसकी हम, जिसे हम नाप सकते हैं, that can be measured, उसे हम मिजरेबल कहते हैं। मिजरेबल की स्पेलिंग होगी M E A S U R A B L E, इसमें जो ई एक एक्स्ट्रा दिया हुआ उसे हटाएंगे हम, M E A S U R A B L E, miserable means जिसे हम मेज़र कर लें। ऑप्शन थर्ड देखते हैं, मैरिजेबल। मैरिजेबल मतलब कि fit for marriage, suitable for marriage, ठीक है। तो इसकी स्पेलिंग क्या होगी, correct spelling M A double R I A G E A B L E. इसमें एक ई की कमी है, जी के बाद एक ई होगा। मैरिजेबल मतलब कि सुटेबल फॉर मैरिज, जो कि शादी करने योग्य हो उसे हम मैरिजेबल कहते हैं। मैनेयूएबल, मैनेवरेबल, मैनेवरेबल मतलब कि that can be easily moved, जिसे कि जल्दी आसानी से हटाया जा सकता है उसे मैनेवरेबल कहते हैं। स्पेलिंग इसकी करेक्ट स्पेलिंग होगी M A N O E U V R A B L E. यहाँ पे M A N O E के बाद एक यू होगा जो कि इसमें छुटा हुआ है, M A N O E U V R A B L. मैनेवरेबल मत means that can be easily moved. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन एटीन, ऑप्शन दिया हुआ है हमारे पास चार option, tussle, tunnel, tumble, treble. तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड टम्बल, जिसकी स्पेलिंग करेक्ट दी हुई है। Tumble means to fall down suddenly but without serious injury. अचानक लड़खड़ा कर गिर जाना, मतलब कि चलते चलते रास्ते में आप गिर गए किसी चीज़ से ठोकर लगने से चाहे कैसे भी, और आपको कोई इंजरी ना हुई, उसे हम टम्बल कहते हैं। तो बाकी ऑप्शन देखते हैं। Option first tuttle, tussle, tussle की स्पेलिंग मिस्टेक है, T U double S L E होगा, ई एल के जगह एल ई होगा। इसका मीन्स होता है fight between two or more people who want to have the same things, मतलब कि किसी एक चीज़ के लिए कई ढेर सारे लोगों का लड़ना, यानी कि एक अनार सौ बीमार, हिंदी में कह सकते हैं मुहावरा है, उसे हम टसल कहते हैं। और टनल, टनल की राइट करेक्ट स्पेलिंग होगी T U double N E L, इसमें भी एल ई की जगह ई एल होगा। टनल मतलब कि अंडरग्राउंड पाथवे की एक तरीके से हम टनल को कह सकते हैं, ज़मीन के अंदर जो नाला बना होता है उसे हम टनल कहते हैं। ऑप्शन फोर देखते हैं ट्रैवल, ट्रैवल की स्पेलिंग होगी tribble, T R I double B L E, tribble means paper making, मतलब कि पेपर से जो कागज़ बनते हैं, काम होता है, उसे हम ट्रेबल कहते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारे पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं क्वेश्चन नाइनटीन में, पॉपुलस, पॉम्पस, प्रेलियस, प्रिजम्पटुअस। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ प्रिजम्पटुअस। स्पेलिंग एकदम करेक्ट दी हुई है। प्रिजम्पटुअस मीन्स अक्खड़, ढीठ, जैसे कि एरोगेंट कह सकते हैं, इगोटिस, इगोटिस्टिकल, या जो व्यक्ति ओवर कॉन्फिडेंस होता है उसे हम प्रिजम्पटुअस कहते हैं।
बाकी जो ऑप्शन गलत हैं उनको हम सही करते हैं, देखते हैं। ऑप्शन फर्स्ट पॉपुलस, पॉपुलस की स्पेलिंग होगी P O P U L O U S, last में यू के पहले एस होगा, यू के पहले ओ होगा। पॉपुलस मीन्स होता है having a large population, densely populated कह सकते हैं हम पॉपुलस मीनिंग। तो पढ़ते हैं ऑप्शन सेकंड पे पॉम्पस। पॉम्पस मतलब होता है आडंबरपूर्ण। आडंबरपूर्ण मतलब कि दिखावटीपन, जिसमें इम्पेरियस हो गया, सेल्फ इम्पॉर्टेंट, ओवर बियरिंग, उसे हम कहते हैं पॉम्पुअस। इसकी करेक्ट स्पेलिंग होगी P O M P O U S, इसमें एक you extra दिया हुआ है, P O M P O U S, pompous. Option third देखते हैं प्रीलियस। प्रीलियस मीन्स होता है, प्रीलियस नहीं होगा यहाँ, प्रीवियस होगा, एल की जगह वी होगा, प्रीवियस। प्रीवियस मतलब पूर्व, एंटेसिडेंट या अर्लियर या प्रेसिडिंग को प्रीवियस कहते हैं, इसका सिनोनिम्स होते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और क्वेश्चन ट्वेंटी, क्वेश्चन ट्वेंटी में चार ऑप्शन दिए हैं, impromptu, illustrious, illusory, impetus. The right answer is option second, illustrious. Illustrious means famous, successful व्यक्ति जो होते हैं उन्हें इलस्ट्रियस कहते हैं। और बाकी सारे जो गलत ऑप्शन है उनको हम सही करते हैं। ऑप्शन फर्स्ट क्या दिया है, इम्प्रॉम्प्ट दिया है। इम्प्रॉम्प्ट की स्पेलिंग होती है I M P R O M P T U, जो लास्ट में ई दिया हुआ उसे नहीं, वो नहीं होगा। और इम्प्रॉम्प्ट मीन्स होता है विदाउट बीइंग प्रिपेयर्ड और ऑर्गेनाइज्ड, जैसे कि बिना तैयारी के, अनस्क्रिप्टेड जो होते हैं, अनप्रिपेयर्ड, उन्हें इम्प्रॉम्प्ट कहते हैं। एग्जाम में गए, बिना तैयारी के बैठ गए, वो इम्प्रॉम्प्ट होते हैं। किसी चीज़ के लिए जिसकी तैयारी ना की हुई उसे इम्प्रॉम्प्ट कहते हैं। और ऑप्शन थर्ड देखते हैं illusory. Illusory the correct spelling इसका होगा I double L U S O R Y, E R Y नहीं। इल्यूजरी मीन्स नॉट रियल, जो यहाँ ई दिया हुआ है ई को हटा के ओ करेंगे, जैसे कि इल्यूजरी मीन्स होता है इमेजिनेशन, इमेजिनरी, डेल्यूजिव, छलावा कह सकते हैं हम एक तरीके से। ऑप्शन फोर देखते हैं impetus. Impetus means something that encourages something else to improve, उसे इम्पेटस कहते हैं। इम्पेटस की करेक्ट स्पेलिंग होगी I M P E T U S, इसमें ओ नहीं होगा। इम्पेटस, इम्पेटस मीन्स मतलब कि कैटलिस्ट, एक तरीके से हम कह सकते हैं कैटलिस्ट, किसी चीज़ को बढ़ाना, किसी चीज़ में तीव्रता पैदा कर देना या जोश पैदा कर देना, जैसे कि मोटिवेट कर देना, उसे हम इम्पेटस कहते हैं। तो आज की क्लास में हम इतना रखते हैं। यह था 16 मई 2010 का सेकेंड शिफ्ट सीजीएल टीयर 1 का वोकैब के 20 क्वेश्चंस।
जिसमें कि हमने एंटोनिम्स, सिनोनिम्स, पांच एंटोनिम्स, पांच सिनोनिम्स, पांच वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और पांच स्पेलिंग करेक्शन देगा। ऐसे ही हम और भी वीडियो देखने के लिए अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
Thank you very much.